नमस्कार दोस्तों, erudence में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं इस वीडियो में बाई सिटी की बुक से प्रैक्टिस सेट थ्री को डिस्कस करने जा रहा हूँ, जो सत्रह एन अठारह फाइव के लिए इम्पॉर्टेंट है। सामान्य हिंदी प्रश्न एक से पाँच के लिए निर्देश। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। शनि क्रमानुसार सौर मंडल का छठवां ग्रह है। यह बृहस्पति और यूरेनस के बीच की कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करता है। सूर्य से बृहस्पति ग्रह जितना दूर है, लगभग उतना ही बृहस्पति से शनि ग्रह दूर है। शनि ग्रह इतना बड़ा है कि इसमें हमारी 750 पृथ्वियां समा सकती हैं, परंतु इस ग्रह का भार केवल पचानवे पृथ्वियों के बराबर है। कारण यह है कि शनि की द्रव्य राशि का औसत घनत्व बहुत कम है, पानी से भी कम। अतः शनि ग्रह को पानी के किसी बहुत बड़े महासागर में डालना संभव हो तो यह उसमें डूबेगा नहीं, बल्कि तैरने लग जाएगा। सौर मंडल में सबसे कम घनत्व वाला पिंड शनि ही है। क्वेश्चन फर्स्ट, शनि किसके बीच की कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करता है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा बृहस्पति और यूरेनस। शनि की द्रव्य राशि का औसत घनत्व कम है, क्यों कम है? कम है, किससे कम है? पानी से भी कम है। राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, पानी से भी कम है। सौरमंडल में सबसे कम घनत्व वाला पिंड है, तो राइट ऑप्शन शनि हो जाएगा, क्योंकि अभी शनि के बारे में मैंने पैराग्राफ में पढ़ा है। शनि में समा सकती है, कितनी पृथ्वियां समा सकती हैं बताइए? शनि में 750 पृथ्वी। सौर मंडल में शनि का क्रम क्या है? सौर मंडल में शनि का क्रम क्या है? छठा है। निम्न में प्रसिद्ध छायावादी लेखक का नाम बताइए। छायावादी लेखक कौन है? इन चार ऑप्शंस में से टिक करिए, बताइए कौन है। राइट ऑप्शन ए हो जाएगा महादेवी वर्मा छायावादी लेखक हैं। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा थर्टी थ्री है। अखियां हरि दर्शन की भूखी, अखियां हरि दर्शन की भूखी, कैसे रहे रूप ए बतियां सुन रूखी। उपरोक्त पंक्तियों में कौन सा रस है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा वियोग रस श्रृंगार है। मात्रा क्रम की दृष्टि से दोहा के ठीक विपरीत पड़ने वाले छंद का नाम क्या है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा सोरठा। खिली हुई हवा आई, फिरकी सी आई, चल गई। पंक्ति में अलंकार बताना है। राइट ऑप्शन ए हो जाएगा, इसमें उपमा अलंकार है। घा का उच्चारण स्थान कौन सा है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा कंठ। किस समास में दोनों पद मिलकर एक नया अर्थ प्रकट करते हैं? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा बहुब्रीहि। कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा ता। हृदय जाके नहीं विपत्ति सुमंगलता ही, राम हृदय जाके नहीं विपत्ति सुमंगलता ही। इसमें कौन सा अनुप्रास है? इसमें कौन सा अनुप्रास है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा लटानुप्रास है। निम्नलिखित में से कौन सादृश्य मूलक अलंकार नहीं है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा विशेषोक्ति। रीत काल को श्रृंगार काल की संज्ञा किसने दी? रीत काल को श्रृंगार श्रृंगार काल की संज्ञा किसने दी है? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी ने रीत काल को श्रृंगार काल की संज्ञा। निम्न में से कौन सी दिनकर की रचना नहीं है? निम्न में से कौन सी दिनकर की रचना नहीं है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा मृग नयनी नहीं है। तिरंगा शब्द में समास है। तिरंगा शब्द में कौन सा समास है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा द्विगु समास है। किस पंक्ति में अपहानुभूति अलंकार है? 19 का राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। यह चंद्र नहीं मुख है, यह चंद्र नहीं, यह चंद्र है, यह चंद्र नहीं मुख है। राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। गधा, गधा का तत्सम रूप बताइए भाई साहब। राइट ऑप्शन डी हो जाएगा गर्दभ है। अलंकेश पर्यायवाची शब्द है, अलंकेश पर्यायवाची शब्द है। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। कुबेर का, किसका? कुबेर का। वाक्य के अशुद्ध भाग, त्रुटिपूर्ण भाग का चयन कीजिए, यदि कोई त्रुटि ना हो तो भाग डी को चिन्हित कीजिए। धनवान को व्यर्थ स्लैश बेकार में सहायता देकर कोई लाभ ना होगा, कोई त्रुटि नहीं। तो राइट ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, बी। जिसके पास कुछ ना हो के लिए एक शब्द बताइए, जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए एक शब्द बताइए भाई साहब, उसके लिए एक शब्द है आकिंचन। निम्नलिखित पद में कौन सा पद वया प्रत्यय से बना है? वया प्रत्यय से बना है। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा खवैया। पितृ प्लस अनुमति का सही संधि पद है। पितृ प्लस अनुमति का सही संधि पद है। 25 का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा पितृनुमति। पितृनुमति वर्तिका का तद्भव रूप है, वर्तिका का तद्भव रूप है। 26 का राइट ऑप्शन बी हो जाएगा बाती। बन सके, देखिए कैसे बनता है, एक नंबर पे ये है, लास्ट में ही है। अब इसका क्रम बता लगाना है, क्रम से जिस प्रकार जरा से, तो एक नंबर पर ये हो गया, दूसरे नंबर पर ये हो जाएगा, तीसरे नंबर पर हो जाएगा ये, चौथे पे हो जाएगा ये ला वाला, चौथे पे हो जाएगा, पांचवें पे ये हो जाएगा और छठे पे ये है। तो पूरा वाक्य किस प्रकार बनेगा? जिस प्रकार अग्नि का धर्म दहकना है उसी प्रकार मनुष्य का धैर्य उसके स्वभाव का पर्याय होना चाहिए। तो राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। चाकू शब्द का बहुवचन, चाकू शब्द का बहुवचन क्या होगा? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, चाकू, चाकू का चाकू।
परिश्रम शब्द का विलोम, परिश्रम शब्द का विलोम 29 का बी विश्राम। मंगल भवन अमंगल हारी द्रहु सो दशरथ अजर बिहारी में इन पंक्तियों में किस छंद का प्रयोग हुआ है बताइए। छंद बताना, छंद राइट ऑप्शन बी हो जाएगा, चौपाई है ये। क्रिया का आधार सूचित करने वाला कारक है, 31 का राइट ऑप्शन सी हो जाएगा अधिकरण कारक। ठाकुर शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? ठाकुर शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा ठकुराइन। जगन्नाथ में कौन संधि है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा व्यंजन संधि है। निम्नलिखित में से कर्मधारय समास किसमें है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा नीलोत्पलम। मेंढकी को जुकाम होना का अर्थ है, मेंढकी को जुकाम होना का अर्थ है बिना योग्यता के योग्य होने का नखरा करना। प्रत्युत्पन्न शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। 36 का राइट ऑप्शन बी हो जाएगा प्रति। निम्नलिखित में से सही शब्द छांटिए, सही शब्द कौन सा है? कवित्री, ये कई बार पूछा गया है एग्जाम में, तो इसका राइट ऑप्शन बी हो जाएगा कवयित्री होता है। निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा वाक्य शुद्ध नहीं है? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा शुद्ध नहीं पूछा गया तो पहले ही हो जाएगा शास्त्री जी की मृत्यु से हमें बड़ा दुख हुआ। अब देखते हैं सामान्य जानकारी। गंगा नदी उत्तर प्रदेश में किस जनपद से प्रवेश करती है? गंगा नदी उत्तर प्रदेश में किस जनपद से प्रवेश करती है? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा बिजनौर से। विजय सागर पक्षी विहार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा महोबा। उत्तर प्रदेश में लाल मिट्टी मुख्यतः पाई जाती है। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा लाल मिट्टी मिर्जापुर और झांसी में पाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा सीतापुर न्यूनतम भौगोलिक क्षेत्रफल, ये सही सुमेलित नहीं है। बाकी देखिए लखीमपुर खीरी अधिकतम भौगोलिक क्षेत्रफल सही है, सोनभद्र अधिकतम वन आच्छादित क्षेत्रफल सही है, संत रविदास नगर न्यूनतम वन आच्छादित क्षेत्रफल सही है, तो ये सी नहीं सही सुमेलित है, तो राइट ऑप्शन यही सी हो जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस ऐतिहासिक स्मारक से जुड़वा मछली का राजनीतिक अंगीकार किया है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा रूमी। जून 2023 में किस राज्य में प्रसिद्ध बिहुकू महोत्सव मनाया गया है? 44 का राइट ऑप्शन सी हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। किस देश के लिए स्पेस एक्स ने सतारिया वन नामक संचार उपग्रह को लॉन्च किया है? 45 का राइट ऑप्शन डी हो जाएगा इंडोनेशिया। जून 2023 में कौन सा railway station east eat right station प्रमाण से सम्मानित होने वाला पूर्वोत्तर रेलवे का पहला स्टेशन बन गया? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा गुवाहाटी रेलवे स्टेशन। गुवाहाटी।
चीन भारत सीमा विवाद भारत और चीन के बीच में एक युद्ध था जो वर्ष डैश डैश में हुआ था। राइट ऑप्शन बी हो जाएगा उन्नीस सौ बासठ। हर्यक वंश से मगध के पहले शासक डैश डैश थे। राइट ऑप्शन ए हो जाएगा बिंबिसार। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल था? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा गयासुद्दीन तुगलक। निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार द्वारा मॉन्टफोर्ट सुधार रिपोर्ट कब प्रस्तुत किया गया? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा 1918 में। 1932 का पूना पैक्ट महात्मा गांधी और डैश के बीच में एक समझौता था। राइट ऑप्शन डी हो जाएगा बी आर अंबेडकर। निम्नलिखित में से किसे श्वेत पर्वत व्हाइट माउंटेन के नाम से भी जाना जाता है? धौलागिरी को व्हाइट माउंटेन के नाम से भी जाना जाता है। तवांग और ल्हासा को जोड़ने वाले दर्रे का क्या नाम है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा बुमला दर्रा। भारत की सबसे लंबी झील कौन सी है? भारत की सबसे लंबी झील कौन सी है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा वेमनाद झील। गंगा नदी और सिंधु नदी तंत्र के बीच कौन सा क्षेत्र है जो जल क्षेत्र को पृथक करता है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा अंबाला। दामोदर वैली कॉरपोरेशन क्या है? दामोदर वैली कॉरपोरेशन क्या है? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा सांविधिक निकाय। संविधान सभा का दसवां अधिवेशन कब आयोजित किया गया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। संविधान सभा का दसवां अधिवेशन कब आयोजित किया गया था? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा 6 से 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। भारतीय संविधान का अनुच्छेद अड़तालीस से पर्यावरण का संरक्षण और सुधार एवं वन और वन्य जीव की सुरक्षा किससे संबंधित है? राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत से संबंधित है। लोकसभा में किसी विशेष दिन पर चर्चा के लिए स्वीकृत मौखिक उत्तरों के लिए तारांकित प्रश्नों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा बीस होती है। विधान परिषद की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा तीस वर्ष। संविधान में निम्नलिखित में से किसके बारे में उपबंध नहीं है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा योजना आयोग के बारे में कोई उपबंध नहीं है। भारत के संविधान में किस संशोधन ने टैक्सेस ऑन सर्विसेज नामक संघ सूची में एक नया विषय जोड़ा है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा अट्ठासवें अट्ठासवें संविधान संशोधन। किसमें? 88 संविधान संशोधन। राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक प्रथम रूप से संसद की निम्नलिखित में से किस समिति से जुड़ा हुआ है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा लोक लेखा समिति। छोटे किसान और मौसमी मजदूर जैसे लोग जो नियमित रूप से गरीबी दायरे के अंदर और बाहर होते रहते हैं, उन्हें डैश के रूप में स्वीकृत किया जाता है। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा बिलोडन गरीब।
वह दर जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को अल्पावधि के लिए उधार देता है डैश डैश कहलाती है। 65 का राइट ऑप्शन बी हो जाएगा रेपो दर। बड़े वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ। भारत में सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस के बारे में असत्य कथन को पहचाने। असत्य कथन को पहचानना है। राइट ऑप्शन डी हो जाएगा देश में पीडीएस को 2007 से बंद कर दिया गया। पीएमजीवाई का पूर्ण रूप क्या है? पीएमजीवाई का पूर्ण रूप क्या है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना। बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या है? बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा 2012 और 17। प्रसिद्ध संपादक, कवित्री, विदुषी और लेखिका इंदिरा गोस्वामी को कौन सी भाषा के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा असमिया पुरस्कार दिया गया है। लुइस स्टर्न विधि निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा क्रिकेट से संबंधित है। लघुगणक का आविष्कार किसने किया था? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा जॉन नेपियर ने किया था। विश्व की मुद्राओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही ढंग से मेल खाता है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा म्यांमार क्या म्यांमार की कैपिटल।
ऑस्ट्रेलिया की राजधानी, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा वियना, ऑस्ट्रेलिया वियना। सिस्मोमीटर का डैश डैश द्वारा आविष्कार किया गया था। 75 का राइट ऑप्शन बी हो जाएगा लुइगी पलमिरी, लुइगी पलमिरी। संख्यात्मक एवं मानसिक योग।